आज सच्चा ये है कि नई संसद की शुरुवात मैलाओं के अपमान के साथ शुरू हुआ है इसके लिए मैं मोदी जी को बदाई देती हूं कि उन्होंने भाजपा का जो परंपरा है मैलाओं का अपमान, मैला शोशन, मैला उत्पीडन, मैला को परताड़ करना ये उन्होंने जो बाजपा की जो परंपरा है इस परंपरा को जिन्दा रखने का काम किया आज मोदी सरकार और मोदी के नए सांसद में जैसे ही प्रभेश किया है उसमें आज ये दिन हम सभी के लिए देश की मैलाओं के लिए एक काला दिन है क्योंकि जैसे मेरे साथी ने, सुप्रिया जी ने उनकी एक एक लफ्ज में सच्चाई है सच्चाई, सच्चाई ये है कि जिस तरीके से देश की बेटियों के साथ देश की गौरव के साथ, और दुक्के की बात ये है कि जिस इनसान ने एक बकाबार कभी उनको गल्ती से बेटी बकारा कभी जिन्दगी में कोई नहीं चाहेगा कि ऐसे लोग किसी को बेटी कहके बकारे उस बेटी के साथ और उन बेटियों के साथ जो हुआ है वो आज किसी से नहीं चुपा है, देश क्वासियों से भी और देश के बाहर रहने वाले लोगों से भी नहीं चुपा है आज का दिन भारतीय इतिहास में मैलाओं के लिए खास करके जिस तरीके से भारत के गौरव को जिन बेटियों ने अपने सीने पे मिडल्स लेके आया है उन बेटियों के सीने पे पुलीस के जूते हैं उन बेटियों को रगडा गया, खीचा गया और उन बेटियों के हाथ में देश का जंडा था कोई तालिबानी नहीं थे वो लोग देश के जंडा के साथ आज अपमान हुआ है बेटियों के हाथ में जंडा था जंडा तक गिर गया बेटियों अगर मैं दिल्ली पुलीस हो मिनिस्टर से पूछना चाहती हूं देश के जंडा को ऐसे गिराने का कोई उनका कोई अधिकार नहीं है सबसे पहले उन सभी पुलीस लोगों पे सभी पे और जिनों ने उनको वहां पे आदेश दिया है उन पे कारवाई होनी चाहिए कि देश के जंडा को अपमान का अपमान सरे आम जिस दिन नई संसद्म का उठगातन हो रहा हो देश के बेटियों के साथ साथ देश क जंडे का भी अपमान हुआ है हमारे तिरंगे का अपमान हुआ है जिस तिरंगे के लिए देश के लोगों ने बहुत सारे स्वतंत्र सेनानियों ने आजादी लड़ाई कि आजादी लड़ाई-लड़ी